Welcome Amar sir YouTube channel, इस पर आप सबों का स्वागत है। आज का टॉपिक है Speed Vs Accuracy. जो डिफरेंट Competitive Exams आप देते हैं उसमें सबसे इम्पॉर्टेंट ये दो बातें होती हैं कि आपकी स्पीड कितनी है और वो कैसे बढ़ेगी, आपकी एक्यूरेसी कितनी है और वो कैसे बढ़ेगी। आज हम लोग इस वीडियो में बात करने वाले हैं इस मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन पर कि ये स्पीड और एक्यूरेसी, इसका इम्पोर्टेंस क्या है, इसको कैसे इम्प्रूव किया जा सकता है और क्या इसको लेकर के ज़्यादा परेशान होने की ज़रूरत है। इन सब बातों पर हम लोग बात करने जा रहे हैं। तो चलिए सबसे पहले ये बात करते हैं कि इसका इम्पोर्टेंस क्या है। तो इम्पोर्टेंस तो जग जाहिर है, अगर आपकी स्पीड नहीं बढ़ती, यानी कि अगर आप SBI PO का प्री एग्ज़ाम दे रहे हैं या IBPS PO का प्री एग्ज़ाम दे रहे हैं, तो आपके पास 20 मिनट्स होते हैं क्वांट के क्वेश्चन के लिए, मैथ के क्वेश्चन के लिए, और उसमें 35 क्वेश्चन सॉल्व करने होते हैं। और मेन एग्ज़ाम में 45 मिनट्स में 35 क्वेश्चन सॉल्व करने होते हैं। तो स्पीड का महत्व, इम्पोर्टेंस मेन एग्ज़ाम की तुलना में प्री एग्ज़ाम में ज़्यादा होता है। तो उस दिए हुए समय में, यानी कि 20 मिनट्स में 35 क्वेश्चन, क्वांट के क्वेश्चन या इसी तरह से रीजनिंग के क्वेश्चन कैसे सॉल्व किए जाएं, ये समस्या है और इसका सामना सबों को करना पड़ता है। और एक्यूरेसी, आपने 35 क्वेश्चन में 30 अटेम्प्ट कर लिया और अगर 5 रॉन्ग हो गया तो फिर नेगेटिव मार्किंग भी है, ख़त्म। तो एक्यूरेसी और भी ज़्यादा मायने रखती है, जो बनाएं उसमें एरर ना हो। तो इम्पोर्टेंस सभी समझ रहे हैं और सबों के लिए ये एक बड़ी चुनौती होती है। और अक्सर आप क्वेश्चन करते हैं, कमेंट करते हैं कि इसको कैसे इम्प्रूव करें। बड़ी मज़ेदार बात है, जब आप सुनेंगे तो चौंक जाएंगे। क्वेश्चन होता है how to improve speed, how to improve speed, how to improve speed. और इसका जवाब क्या है जानते हैं?
स्पीड बढ़ाई नहीं जाती, खुद बढ़ती है। स्पीड थर्मामीटर है, इससे टेम्परेचर मापते हैं, बुखार कितना है, फीवर कितना है। आपने किसी चैप्टर के कॉन्सेप्ट को कितनी क्लियरिटी के साथ ग्रहण किया है, एक्सेप्ट किया है, आपने उस कॉन्सेप्ट को डिफरेंट क्वेश्चंस में किस तरह से अप्लाई करना सीखा है, इसका वो थर्मामीटर है, पैमाना है। आप जितना ज़्यादा सब्जेक्ट पर कमांड करेंगे, जितना ज़्यादा आपकी प्रैक्टिस होगी, क्लियरिटी आएगी, स्पीड उतनी ही बढ़ेगी। और अगर वो क्लियरिटी कम है तो स्पीड कम होगी। स्पीड हम बढ़ाते नहीं, स्पीड खुद बढ़ती है। अगर स्पीड कम है तो ये टेम्परेचर बता रहा है, डिग्री बता रहा है क्या कि आपके कॉन्सेप्ट में ये खामी है, आपके प्रैक्टिस में ये खामी है, आपके अप्रोच में ये खामी है। उन खामियों को दूर कीजिए। यानी बुखार अगर है तो दवा खाइए, थर्मामीटर लगाने से बुखार नहीं उतरता। सुबह में टेस्ट दीजिए, दोपहर में टेस्ट दीजिए, शाम में टेस्ट दीजिए, अगले दिन टेस्ट दीजिए और स्पीड को काउंट कीजिए। इससे स्पीड बढ़ जाएगी, इससे बुखार उतर जाएगा। दवा चाहिए, दवा। और Competitive Exams में दवा क्या है? कंसेप्ट की clarity, right approach and sufficient practice. इसलिए स्पीड को लेकर परेशान होने की तो कदापि जरूरत नहीं है। स्पीड सिर्फ बता रहा है आप कहाँ हैं, फिर आप सुधार कीजिए तो आप कहाँ पहुँचे, थोड़ा और सुधार कीजिए कहाँ पहुँचे। तो ये, ये बात एकदम क्लियर कि स्पीड को लेकर के परेशान होने की जरूरत नहीं। लेकिन एक्यूरेसी, यस, एक्यूरेसी खुद ब खुद नहीं सुधरती। एक्यूरेसी क्या है? गलतियाँ न करना। नेगेटिव मीनिंग ये हुआ कि गलतियाँ न करना, कम से कम गलतियाँ करना। तो गलतियाँ करना आदत होती है। जैसे कुछ व्यक्तियों में झूठ बोलने की आदत होती है, तो क्या झूठ बोलना इतना आसान होता है छोड़ देना? वो व्यक्ति बार-बार बोले कल से मैं झूठ नहीं बोलूँगा, लेकिन फिर झूठ निकल जाता है। बड़ी दिक्कत होती है कि झूठ बोलना कैसे छोड़ा जाए। आज मैंने कोई बात झूठ तो नहीं बोली? नहीं, आज मैंने नहीं बोली। हाँ, एक बात एक जगह पर मैंने झूठ कह दिया था, कल मैं ध्यान रखूँगा। फिर कल, हाँ, आज मैंने एक बार भी झूठ नहीं कहा। आदतें बदलना आसान नहीं होता, एरर करना भी आदत है और वो खुद ब खुद नहीं सुधरेगा।
आप टेस्ट दें, क्वेश्चन पेपर को सॉल्व करें और इस बात को ध्यान में रखें कि मेरा एक भी एरर नहीं होना चाहिए। फाइव क्वेश्चंस पकड़िए किसी भी चैप्टर का, किसी भी सब्जेक्ट का, और इन फाइव क्वेश्चंस को टाइम मत देखिए। एक्यूरेसी को सुधारने के लिए समय नहीं देखा जाता, क्योंकि वो आदत है, आदत सुधर जाएगी तो स्पीड तो आपकी है ही, वो तो अपने आप मेंटेन होगी। इसलिए फाइव क्वेश्चन के सेट में अगर वन एरर हो गया तो अगली बार टेस्ट दीजिए फाइव क्वेश्चन, क्योंकि हमें छोटे छोटे टेस्ट चाहिए, चैप्टर वाइज टेस्ट चाहिए, ताकि हम एक्यूरेसी को सुधार सकें, जज कर सकें, चेक कर सकें। फाइव क्वेश्चन का टेस्ट, फाइव क्वेश्चन का टेस्ट, जब नो एरर होने लगेगा, लगातार होने लगेगा, आसान नहीं होगा। फाइव क्वेश्चन बनाएंगे, कहीं ना कहीं एक गलत हो जाएगा, सब कुछ सही रहेगा। लिखना है थर्टी फाइव, लिख दिए फिफ्टी थ्री, पता ही नहीं चला, आदत है ना। तो ध्यान दे करके कि आज इस टेस्ट में गलती नहीं होनी चाहिए, अलर्ट रह करके टेस्ट देते हैं और एक्यूरेसी मेंटेन हुई और कोई एरर नहीं हुआ तो खुशी की बात है। फिर टेस्ट देते हैं, फिर टेस्ट देते हैं और लगातार टेस्ट देते देते फाइव फाइव क्वेश्चन के का टेस्ट, जब एरर होना बंद हो जाए तो समझिए एक्यूरेसी आ गई। तो आपको ये बात क्लियर हो गई कि एक्यूरेसी आदत से संबंधित है और आदत के लिए, आदत को सुधारने के लिए, उसमें चेंज लाने के लिए बहुत मेहनत करनी पड़ती है। तो इस तरह से एक्यूरेसी को आप सुधार सकते हैं। ये कोई बड़ी समस्या नहीं है, बहुत आसानी से आप इसको इम्प्रूव कर सकते हैं। चाहे कोई भी एग्ज़ाम हो, बैंक का एग्ज़ाम हो, एसएससी का हो, Railway का हो, दोनों का ही स्पीड और एक्यूरेसी का अपना ही इम्पोर्टेंस है। SBI PO का एग्ज़ाम दें, SBI Clerk का दें, IBPS PO दें, IBPS Clerk दें, IBPS RRB PO दें, क्लर्क दें, चाहे आरबीआई ग्रेड बी ऑफिसर का एग्ज़ाम दें, नाबार्ड का एग्ज़ाम दें, जो भी दें, इवन आईएएस का एग्ज़ाम दें, स्पीड भी उतना ही महत्व रखता है जितना कि एक्यूरेसी। तो मुझे पूरी उम्मीद है कि इस क्वेश्चन को लेकर के जो आप परेशान थे, इसका जवाब आपको मिल गया होगा। Okay, bye.